हाय एवरीवन, चलिए आगे प्रोसीड करते हैं। लास्ट टाइम हमने क्या पढ़ा था? Some definition regarding Riemann integration, ठीक है। और आज हम देखेंगे लोअर सम और अपर सम से रिलेटेड theorems. तो जो पहली Theorem है बड़ी आसान है। चलिए आगे प्रोसीड करने से पहले मैं आपको कुछ छोटी सी बात कहना चाहूंगी कि इसके आगे जब भी हम बात करेंगे तो ये चीज़ आपने ध्यान में रखनी है कि जो हम इंटरवल ले रहे हैं it is close interval और फाइनाइट है ये, और इसके ऊपर जो डिफाइंड फंक्शन होगा f, ये हमेशा कैसा होगा, रियल वैल्यूड होगा और बाउंडेड होगा, ठीक है। उसी पे सारे theorems लागू होती हैं इधर। So let f be a real bounded function on close interval a b, P be any partition of close interval a b. Partition क्या होता है आपको मालूम है। तो L F P is less than और इक्वल टू यू एफ पी, यानी कि जो लोअर सम है वो हमेशा अपर सम से छोटा ही रहता है या फिर उसके बराबर, लेकिन जो लोअर सम है वो अपर सम से एक्सीड नहीं करेगा, ठीक है। लोअर सम कभी भी अपर सम से ज्यादा नहीं हो सकता, ठीक है। तो यहाँ पे हम किसी पर्टिकुलर पार्टीशन की बात कर रहे हैं। फ्यूचर में हम देखेंगे कि आप चाहे कोई भी पार्टीशन ले लो, चाहे यहाँ पे P1 लेते हो और यहाँ पे P2 लेते हो, तो भी लोअर सम जो है is less than और इक्वल टू अपर सम, ठीक है। लेकिन फिलहाल हम यहाँ पे किसकी बात कर रहे हैं, एक पर्टिकुलर पार्टीशन की बात कर रहे हैं, उसके लिए lower sum is always less than और इक्वल टू अपर सम, ठीक है। तो हम एक पार्टीशन कंसिडर करते हैं x naught, x one, x two up to so on x n. Obviously इसके अंदर कितने पॉइंट्स हैं, इसके अंदर हैं एन प्लस वन पॉइंट्स, और हमने जो है इस इंटरवल को कितने सब इंटरवल में डिवाइड कर दिया, एन सब इंटरवल में, ठीक है। और एन सब इंटरवल्स हैं, इसमें से हम एक जनरल, अ, इंटरवल लेते हैं। हमने क्या किया बेसिकली, ये हमारा था ए, ये था हमारा बी, यहाँ पे है एक्स वन, एक्स टू, यहाँ पे है एक्स एन माइनस वन, ये बी ही आपका एक्स एन है। यहाँ पे हमने एक जनरल कंसिडर कर दिया which is X R minus one x R, ठीक है। अब क्योंकि हमने जनरली Theorem सॉल्व करना है तो हम हमेशा इस इंटरवल की बात करते हैं, मतलब एक जनरल इंटरवल की बात करते हैं, ठीक है। तो मान लीजिए इस इंटरवल के अंदर जो फंक्शन है उसका जो सुप्रीमम है यानी कि लीस्ट अपर बाउंड है, मान लीजिए वो कैपिटल एम आर है, ठीक है। किसके अंदर, इस सब इंटरवल के अंदर। ये चीज हमने ऑलरेडी देखी है, क्योंकि f is bounded function on this close interval a b, therefore f is bounded on its sub interval also, ठीक है ना। क्योंकि f जो है वो क्लोज इंटरवल ए बी पर क्या है, बाउंडेड है, तो ऑब्वियसली उस क्लोज इंटरवल ए बी का आप कोई भी सब पार्ट लोगे उस पर भी वो बाउंडेड होगा, यानी कि इन सब इंटरवल का सुप्रीमम भी एग्जिस्ट करेगा, मतलब लोअर बाउंड भी होंगे और अपर बाउंड भी होंगे, ठीक है। सो ऑब्वियसली अगर लोअर बाउंड है अपर बाउंड है तो उनके हम लीस्ट और ग्रेटेस्ट भी निकाल सकते हैं, ठीक है। सो मान लीजिए उस फंक्शन का उस इंटरवल के अंदर कैपिटल एम आर क्या है, सुप्रीमम है, ठीक है, and small m r is equal to greatest lower bound, यानी कि infimum of f in this close interval x r minus one x r, ठीक है। अब आपको मालूम है कि हम इस इंटरवल की बात कर रहे हैं, इस पर्टिकुलर इंटरवल की बात कर रहे हैं, तो इसके अंदर ये जो है आपका सुप्रीमम है और ये इन्फिमम है। और हमें मालूम है कि वी नो, क्या मालूम है हमको कि जो इन्फिमम होता है it is always less than और इक्वल टू सुप्रीमम, ठीक है। इन्फिमम यानी कि कहने का मतलब है कि जो लोअर बाउंड होता है वो अपर बाउंड से हमेशा छोटा या फिर उसके बराबर हो सकता है, ठीक है। So capital small m r is less than और इक्वल टू कैपिटल एम आर। अब हम क्या करेंगे, दोनों तरफ डेल्टा आर से मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। So small m r delta r is less than और equal to capital M R delta r, ठीक है। यहाँ पे ये डेल्टा आर क्या है, इस इंटरवल का लेंथ है, ठीक है। So delta r is what actually length of, यानी कि आप ये कह सकते हो this is x r minus x r minus one, ये चीज है। और ऑब्वियसली इंटरवल है तो ये छोटा होगा ये बड़ा होगा, बड़े में से आप छोटा माइनस कर रहे हो तो ये जो डेल्टा आर है this is always greater than zero, ठीक है, या फिर इक्वल टू जीरो भी लिख सकते हो अगर यहाँ पे सेम नंबर है तो, ठीक है। लेकिन फिलहाल हम इसको कंसिडर करते हैं this is always greater than zero. So obviously जब ये इनइक्वालिटी है आप पॉजिटिव से मल्टीप्लाई करोगे तो इसकी इनइक्वालिटी पे फर्क नहीं आएगा, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, समेशन अप्लाई करते हैं। समेशन आर गोज फ्रॉम कहाँ से होता है हमारा शुरू, वन से, वन से लेकर n, small m r delta r is less than और equal to summation r goes from one to n capital M R delta r. ये चीज भी होल्ड होगी क्योंकि ये सारे पॉजिटिव टर्म्स हैं तो पॉजिटिव टर्म का समेशन करोगे, है ना, यहाँ पे भी उन्हीं पॉजिटिव टर्म्स का समेशन करोगे और हर पॉजिटिव टर्म जो है इस तरह से इनकी इनइक्वालिटी है, मतलब ये इससे छोटा है तो उनका समेशन भी उस समेशन से छोटा होगा, ठीक है। बट ये हमारा होता क्या है, ये किसकी डेफिनेशन है, दिस इज लोअर सम की, उस पार्टीशन पी के लिए, so this is less than upper sum, ठीक है। सो आप जो है इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। चलिए सेकेंड Theorem देखते हैं। सेकेंड Theorem क्या कह रही है कि फिर से वही एफ कोई रियल बाउंडेड फंक्शन है क्लोज इंटरवल ए बी के ऊपर, पी कोई पार्टीशन है, तो इस बार ये कह रहा है कि जो लोअर सम है वो तो अपर सम से छोटा होता ही है, जैसे अभी हमने प्रूव किया, लेकिन ये जो दोनों हैं ये इन दो नंबर्स के बीच में होते हैं और ये नंबर्स क्या हैं, m into small m into b minus a and capital M into b minus a, यानी क्या कि small m into b minus a is less than equal to lower sum is less than और equal to upper sum and is less than और equal to capital M into b minus a, ठीक है, अब यहाँ पे स्मॉल एम और कैपिटल एम क्या है, लास्ट टाइम भी हमने पढ़ा था, ये क्या है, this is, uh, your infimum in close interval A B of F and this is supremum of F in close interval A B. ठीक है, तो जो हमारे आर वाले हैं, जो कैपिटल एम आर है, वो तो क्या होता है, लीस्ट अपर बाउंड, यानी कि supremum of F in this जो हमने सब इंटरवल लिया था, ठीक है, ये हमारा सुप्रीमम होता है उस सब इंटरवल के अंदर जहां पे मैंने आर लिखा है, स्मॉल एम आर क्या होता है, इन्फिमम होता है उस एफ का, उस क्लोज इंटरवल, सब इंटरवल के अंदर एक्स आर माइनस वन और एक्स आर में। और जो बिना आर वाले हैं यानी कि कैपिटल एम और स्मॉल एम है, ये क्या है आपका supremum in that whole interval, whole close interval A B and infimum in that whole close interval A B. ठीक है, अब ये चीज में हमने पढ़ी थी कि जो सुप्रीमम होता है वो सबसे बड़ा होता है, जो इन्फिमम होता है वो सबसे छोटा होता है, और ये बाकी दो होते हैं ये इसके अंदर लाई करते हैं। So small m is less than और equal to this M R is less than equal to capital M R and is less than और इक्वल टू कैपिटल एम। ठीक है, अब फिर से वही चीज करनी है हमने, इसको किससे मल्टीप्लाई करना है, डेल्टा आर से मल्टीप्लाई करना है। So M into delta R is less than equal to M R into delta R is less than equal to capital M R into delta R is less than equal to M into delta R. ठीक है, ये हर सब इंटरवल के लिए ट्रू है। ठीक है, तो यहाँ पे ये चीज लिख देना कि for all R from one to N, या फिर आप ये भी कह सकते हो कि R greater than equal to one less than equal to N. हर, हर वन से लेकर एन के हर आर के लिए ये चीज ट्रू है। ठीक है, और ये चीज क्यों हो पा रही है, बिकॉज हमारा जो डेल्टा आर है it is always greater than equal to zero. ठीक है, अब हम क्या करेंगे, फिर से समेशन अप्लाई करेंगे। समेशन अप्लाई करेंगे from r from one to N small m delta R less than equal to r from one to N M R delta R less than equal to r from one to N capital M R delta R less than equal to r goes from one to N capital M delta R. ठीक है, अब ये चीज देखिए कि ये चीज तो आपको मालूम है, ये क्या है, लोअर सम है, और ये क्या है, ये भी लोअर सम है। अब ये दोनों जो एक्सट्रीम पर हैं ये एक्चुअली हैं क्या, यहाँ से आप एम कॉमन निकालिए। ठीक है, अंदर क्या बचेगा, summation r goes from one to N. ये एम बाहर क्यों निकाल पा रहे हैं, बिकॉज इस पे कोई आर की कंडीशन है ही नहीं, तो this acts as a constant and it is delta R which is less than equal to, इसको मैं अब डायरेक्टली लोअर सम लिख सकती हूँ, इसको मैं अपर सम लिख सकती हूँ।
ठीक है, विच इज लेस देन, यहाँ से हम कैपिटल एम बाहर निकाल सकते हैं, summation r goes from one to n delta r. अब एक चीज ध्यान में रखिए कि ये किसके बराबर होगा, ये टर्म देखो डेल्टा आर क्या है, length of this sub interval, ठीक है। आ, चलो यहाँ पे बनाते हैं, किधर, इधर बना देते हैं, ठीक है। हमारा क्या है ये, a x one x two, यहाँ पे x r minus one, x r, x n minus one और ये बी हो गया, ठीक है। अभी जो डेल्टा आर है ये इसका क्या है, लेंथ है, ठीक है। जो डेल्टा वन होगा वो इसका लेंथ होगा, डेल्टा टू इसका लेंथ होगा, डेल्टा थ्री इसका लेंथ होगा, इन सब का लेंथ क्या है, डेल्टा आर इन जनरल। अब इन सब का लेंथ अगर आप ऐड करोगे तो आपको इस पूरे इंटरवल का लेंथ मिलेगा, ठीक है, जो किसके बराबर है, बी माइनस ए के बराबर है, ठीक है। तो जब आप summation of this, uh, length of sub intervals करते हो तो आपको एक्चुअली पूरे उस क्लोज इंटरवल का लेंथ मिलता है, ठीक है। तो इसकी जगह क्या लिखेंगे हम, बी माइनस ए, ठीक है, which is less than equal to lower sum less than equal to upper sum and less than equal to capital M into B minus A, ठीक है। तो एक चीज आपने यहाँ पे सीख ली कि जो लोअर सम होता है वो अपर सम से छोटा तो होता है, लेकिन वो इन दोनों के बीच में लाई करता है, small m into B minus A, capital M into B minus A, ठीक है। You can make your screenshot. चलिए नेक्स्ट इंपॉर्टेंट Theorem की तरफ चलते हैं। जो स्टूडेंट इसको पहली बार पढ़ते हैं उनके लिए थोड़ा सा कंफ्यूजिंग होता है, ठीक है, लेकिन अगर आप थोड़ी सी प्रैक्टिस करेंगे तो आप इसके साथ कंफर्टेबल हो जाएँगे। तो Theorem क्या कहती है कि फिर से वही कि f जो है कोई बाउंडेड फंक्शन है क्लोज इंटरवल ए बी के ऊपर, ठीक है। अब p डैश जो है वो p का रिफाइनमेंट है। लास्ट टाइम हमने पढ़ा था कि जो रिफाइनमेंट होता है वो एक्चुअली क्या होता है, उस पार्टीशन का सुपरसेट होता है, ठीक है। यानी कि p डैश के पास p के सारे पॉइंट्स होंगे, लेकिन एक से या फिर एक या फिर उससे ज्यादा एक्स्ट्रा पॉइंट जरूर होंगे, ठीक है। सो दिस इंप्लाइज कि lower sum, uh, with that P dash with refinement is greater than equal to lower sum with P, and upper sum of, uh, F with refinement is less than equal to upper sum of F and P, ठीक है। इसका क्या मतलब होता है कि अगर आप रिफाइनमेंट का लोअर सम लेते हो तो क्या हो जाएगा कि उस केस में लोअर सम जो है वो बढ़ जाएगा, ठीक है। यानी क्या, देखो लोअर सम का जो, आ, मतलब रिफाइनमेंट का जो लोअर सम है वो क्या है, जो हमारा नॉर्मल लोअर सम है उससे बड़ा होगा। यानी कि आप जैसे जैसे रिफाइनमेंट करते जाओगे, जैसे जैसे इंटरवल को और ज़्यादा पार्ट्स में डिवाइड करते जाओगे, आपका लोअर सम जो है वो इंक्रीज होता जाएगा, ठीक है। ऑब्वियसली उसकी भी लिमिट होगी, इंक्रीज होने का मतलब ये नहीं कि वो इन्फिनिटी तक इंक्रीज होगा, कहाँ तक होगा वो नेक्स्ट Theorem में हम देखेंगे। लेकिन अगर आप रिफाइनमेंट करते जाते हो, यानी कि इस इंटरवल को और टुकड़ों में बांटते हो, n, n plus one, two n, ठीक है, तो क्या होता है कि लोअर सम जो है वो इंक्रीज होता है और अपर सम क्या होता है, डिक्रीज होता है, ठीक है। तो जो आप देख पा रहे हो कि जो रिफाइनमेंट का अपर सम है, this is less than equal to, um, normal upper sum, उस पी का जो अपर सम है उससे क्या है, रिफाइनमेंट का अपर सम छोटा है। तो जैसे आप रिफाइनमेंट करोगे तो अपर सम जो है वो डिक्रीज होता जाता है, ऑब्वियसली उसकी भी लिमिट है, ठीक है ना। तो आप ये देख पा रहे हो कि जो लोअर सम है रिफाइनमेंट करने पर क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है, और जो अपर सम है वो रिफाइनमेंट करने पर डिक्रीज हो रहा है। लेकिन एक टाइम ऐसा आएगा, एक, अ, मतलब ये हमेशा इस तरह से इंक्रीज ही नहीं होते जाएंगे और डिक्रीज ही नहीं होते जाएंगे, एक टाइम होगा जब ये दोनों बराबर हो जाएंगे, ठीक है। वो चीज़ हम फ्यूचर में देखेंगे, लेकिन फिलहाल मैं आपको बस यही कह रही हूँ कि रिफाइनमेंट करने पर लोअर सम बढ़ता है और अपर सम घटता है, ठीक है। सो ध्यान से देखना इस Theorem को। पी हमने पार्टीशन ले लिया, वही नॉर्मल पार्टीशन एक्स नॉट से लेकर एक्स एन तक, ठीक है। अब क्योंकि हम इसका एक रिफाइनमेंट लेते हैं और रिफाइनमेंट में हम एक एक्स्ट्रा पॉइंट लेंगे, ठीक है। So x naught, x one, x two ये तो सारे हैं ही, लेकिन इसमें हमने जो है जाई जो है एक एक्स्ट्रा पॉइंट ले लिया है, ठीक है। अब देखो ये है P और ये है P डैश। जब आप इनका हम लोअर सम और अपर सम निकालेंगे तो उनमें डिफरेंस आएगा, ठीक है ना। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि हमने A close interval A B को जो है पार्टीशन किया और इस बार जो है एक्स आर माइनस वन और एक्स आर के बीच में जो है एक एक्स्ट्रा पॉइंट कौन आ गया, जाई आ गया फॉर पी डैश के लिए, पी डैश की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो आ, पहले हम इसके लिए जो क्या कहते हैं हमारा इन्फिमम और सुप्रीमम होता था वो हम कैसे कहते थे कि इसका जो इन्फिमम है this is small m r, ठीक है, और जो इसका सुप्रीमम है it is capital M R. लेकिन अब पी डैश की बात है तो पी डैश में अब इसके दो भाग हो गए, ठीक है। तो इनके लिए भी हमें सुप्रीमम और इन्फिमम डिफाइन करना पड़ेगा। तो मैं पार्ट वन सॉल्व कर रही हूँ, इसमें लोअर सम की बात चल रही है तो हमें जो है सुप्रीमम की कोई जरूरत नहीं पड़ने वाली है। लोअर सम में स्मॉल एम आर की जरूरत पड़ती है, यानी कि इन्फिमम की जरूरत पड़ती है, ठीक है। तो यहाँ पे हमने तीन चीजें रिफाइन करनी है। ऑब्वियसली जो हमारा पी है, ये हमारे पी डैश की बात चल रही है, और जो हमारा पी है यहाँ से लेकर यहाँ तक सारे जो हमारे एम आर्स हैं, यानी कि जो इन्फिमम है उनकी वैल्यू सेम रहने वाली है, डेल्टा की भी वैल्यू सेम रहने वाली है, एक्स आर से लेकर बी तक भी कोई चेंज नहीं आने वाला है, ये सेम रहेगा चाहे पी लो या फिर पी डैश ले लो, ठीक है। सिर्फ डिफरेंस किसमें आएगा, एक इंटरवल का डिफरेंस आएगा, ठीक है। यहाँ पर और यहाँ पर स्मॉल एम आर की, कैपिटल एम आर की और डेल्टा आर की वैल्यू सेम रहने वाली है, लेकिन इस इंटरवल के लिए और इस इंटरवल के लिए ये जो हमारा ये पूरा इंटरवल होगा पी के अंदर एक्स आर माइनस वन और एक्स आर, अब पी डैश के अंदर इसके दो टुकड़े हो जाएंगे, तो यहाँ पे हमें जो है थोड़ा सा एक्स्ट्रा एफर्ट डालना पड़ेगा, ठीक है। तो क्योंकि अब इसके दो टुकड़े हो चुके हैं, हम क्या करेंगे, इसमें इन दो सब इंटरवल के लिए अलग-अलग इन्फिमम डिफाइन करेंगे, ठीक है। तो पहला जो इंटरवल बना वो कौन सा बना, एक्स आर माइनस वन से लेकर जाए, यानी कि एक्स आर माइनस वन से जाए। इसमें जो है जो हमारा इन्फिमम है उस फंक्शन एफ का, उसको हम डिफाइन करेंगे स्मॉल एम आर डैश, ठीक है। जो नेक्स्ट सब इंटरवल बना है from xi to X R, xi से लेकर एक्स आर, उसमें जो इन्फिमम बना है it is small m r double dash, ठीक है। और जो हम पी की बात कर रहे हैं जिसके अंदर ये एक ही इंटरवल है, यहाँ पे इसके दो सब इंटरवल हैं, यहाँ पे एक ही इंटरवल है, तो इसका जो हमारा नॉर्मल होता है स्मॉल एम आर, वही हमारा क्या हो जाएगा, वो रिप्रेजेंट करेगा infimum of f in this close interval x r minus one से लेकर एक्स आर, ठीक है। अब देखो, अब हम क्या करेंगे, हमें ये चीज दिखानी है, ठीक है ना। बेसिकली हमें ये, हम इसको इस तरह से भी लिख सकते हैं कि L F P dash minus L F P is greater than और इक्वल टू जीरो। हमने यही चीज दिखानी है कि अगर मैं इसमें से ये माइनस करूं तो मुझे नॉन नेगेटिव आना चाहिए। हम वही करेंगे। देखो, अगर मैं L lower sum of f with partition P dash करती हूँ और इसमें से माइनस करती हूँ मैं एल एफ पी, तो मेरा आंसर क्या आएगा? थोड़ा सोचने वाली बात है कि देखो जो L sorry F P dash का जो लोअर सम है, इसका आंसर कैसे आएगा, summation m r delta r होगा, है ना। इसमें कैसा होगा, m one delta one, m two delta two, जैसे कि मैंने कहा कि यहां तक दोनों का आंसर सेम आएगा, ठीक है। प्लस कहां तक, यहां तक कौन होगा, this is r minus one, यानी कि m r minus one delta r minus one, ये किसमें, पी डैश में भी और पी में भी सेम होगा, ठीक है। मैं फिलहाल जो है बात करती हूँ एल एफ पी डैश की, ठीक है। यहां तक तो हो गया ये m r minus one delta r minus one. अब देखो इस इंटरवल में इसके दो पार्ट्स हैं, तो पहले मैं इसका लेंथ क्या होगा, इसका लेंथ होगा जाई में से X R minus one into ये हमारा क्या हो गया, वो डेल्टा हो गया, इंटू जो इन्फिमम है, इन्फिमम कौन है इस केस में, एम आर डैश है, so this is M R dash, ठीक है, प्लस इसका, प्लस जो हमारा डेल्टा आर होता था वो क्या होगा, X R minus xi, X R minus xi, और इसमें इन्फिमम कौन है, M R double dash, so this is M R double dash, और इसके फिर से वही सेम, इसके आगे कोई प्रॉब्लम, प्रॉब्लम नहीं है, मतलब अप टू सो ऑन। लास्ट में कौन होगा हमारा, एम एन डेल्टा एन होगा। ये हमारा हो गया lower sum with refinement P dash वाला, ठीक है। अब मैं बात करती हूँ एल एफ पी, यानी कि जो हमारा नॉर्मल था, ये, ये हमारा नॉर्मल ही है, this is what M one delta one up to so on M R minus one delta R minus one plus M R delta R, ठीक है। अब इसके जो है क्या कहते हैं, इसके, इसका पार्टीशन नहीं हुआ है, plus M R plus one delta R plus one and up to so on M N delta N. फर्क किस बात का है, फर्क इस बात का है कि यहाँ पे ये वाली टर्म एक्स्ट्रा आ चुकी है और यहाँ पे कौन है, एम आर डेल्टा आर है, ठीक है ना। तो इस लोअर सम के पास ये दो टर्म नहीं है और इस ऊपर वाले सम के पास ये वाला टर्म नहीं है। तो जब आप इसमें से ये माइनस करोगे तो ये वाली टर्म्स तो कैंसिल हो जाएंगी, ये और यहाँ से, यहाँ पे कौन आता है, M R plus one delta R plus one, ये और ये, ये वाली टर्म, ये टर्म और ये और ये वाली कैंसिल हो जाएंगे, सिर्फ क्या बचेंगे, ये दो माइनस दिस टर्म, ठीक है। सो हमारे पास क्या बचा, M R dash xi minus X R minus one plus X R, चलो इसको पहले लिखते हैं, M R double dash X R minus xi, ठीक है, ये इस रिफाइनमेंट वाले अपर लोअर सम में बचा है, माइनस क्या बचा, M R delta R, M R delta R, ठीक है। अब हम क्या कर सकते हैं, आ, मैं इस डेल्टा आर को लिखूंगी। डेल्टा आर एक्चुअली क्या था, इसकी लेंथ थी, यानी कि X R minus X R minus one, ठीक है। अब यहाँ पे जाय है, यहाँ पे जाय है, यहाँ पे नहीं है, तो मैं यहाँ पे प्लस माइनस करूंगी जाय, ठीक है, which is equal to M R dash xi minus X R minus one plus M R double dash X R minus xi minus M R. अब यहाँ पे हम प्लस माइनस करेंगे, so X R minus xi plus xi, तो मैं इसमें से माइनस कॉमन ले लेती हूँ, तो क्या बचेगा अंदर, x r minus one minus xi बचेगा, ठीक है। चलिए अब हम क्या करते हैं, इसको सेपरेट कर लेते हैं, ठीक है। So M R dash xi minus x r minus one, M R double dash x r minus xi minus, ये सेपरेट करेंगे, M R x r minus xi, ये हो गया आपका माइनस माइनस प्लस, हम्म, चलो कर लेते हैं, plus M R x r minus one minus xi, ठीक है। अब देखो कुछ कॉमन होगा इनमें, जैसे कि ये और यहाँ पे कॉमन है, और इसमें देखो xi minus x r minus one है, ठीक है, और यहाँ पे x r minus minus xi है, तो मैं यहाँ पे क्या करूँगी, माइनस कॉमन लूँगी। तो यहाँ पे माइनस कॉमन लिया, ये बना माइनस, ये बना प्लस। अब हम, आ, कॉमन ले सकते हैं, तो इसमें से और इसमें से कॉमन निकाल लिए क्या, xi minus x r minus one, और अंदर क्या बचा, वो माइनस है, ये है हमारा M R dash minus M R, और यहाँ से क्या निकलेगा बाहर, एक्स आर माइनस जाई, अंदर बचेगा M R double dash minus M R. बस हो गया प्रूफ। देखो ये जो है ये लेंथ है, ये और ये, ठीक है, क्योंकि, अ, जाई में से ये माइनस करोगे, ये बड़ा है ये छोटा है, this is always non negative. उसी तरह से x r minus xi, x r minus xi, this is also greater than equal to zero, greater than equal to zero. अब आपको मालूम है कि ये पूरा इंटरवल है, इसके ये दो सब इंटरवल है, ठीक है। तो ये जो एम आर होगा, कहाँ पे लिखें इस चीज को, जो हमारा एम आर होगा वो हमेशा क्या होगा, less than equal to M R dash, और M R is less than equal to M R double dash, ठीक है ना, क्योंकि ये जो है दिस इज लोअर बाउंड, हालाँकि वो इन्फिमम है, लेकिन मैं फिलहाल इन्फिमम तब है जब, क्योंकि वो लोअर बाउंड है, तो ये लोअर बाउंड है पूरे इंटरवल में, ठीक है, और ये लोअर बाउंड है उसके सब इंटरवल में, तो पूरे इंटरवल का जो लोअर बाउंड होगा सब इंटरवल के लोअर बाउंड से भी छोटा होगा। उसी तरह से M R is less than equal to M R double dash, ठीक है। सो दिस इम्प्लाइज कि ये जो टर्म है ये बड़ी है, ये बड़ी है और ये इससे छोटा है, तो बड़ी में से छोटा माइनस करोगे, so this is non negative, this is non negative. दो नॉन निगेटिव टर्म्स का addition is also non negative and therefore This implies कि जो लोअर सम है with refinement minus lower sum F is greater than equal to zero. और अल्टीमेटली आप इसको उस साइड ले जाइए तो आपके पास क्या मिलेगा कि रिफाइनमेंट का lower sum is greater than equal to that lower sum with P. Second part भी एकदम प्रीवियस पार्ट जैसा ही है, बस लास्ट में आपकी कंडीशन चेंज हो जाती है, अदरवाइज सेम टू सेम है। ठीक है, फिर से वही बात कि हमने इंटरवल को दो पार्ट्स में डिवाइड कर लिया है, बस इस बार क्या कर देना कि स्मॉल एम की जगह कैपिटल एम लिख देना है। सो, इस इंटरवल में close interval x r minus one xi में जो है एम आर डैश जो है सुप्रीमम होगा, जाई से लेकर एक्स आर के बीच में M R double dash supremum होगा और x r minus one x r के बीच में सिर्फ एम आर सुप्रीमम होगा। ठीक है, जब आप रिफाइनमेंट वाले में से बिना रिफाइनमेंट वाला का अपर सम माइनस करोगे तो आपके पास सिर्फ क्या बचेंगे, आ, ये वाला इंटरवल यानी कि ये दो, ये आपके जो है रिफाइनमेंट में से बचेंगे और ये वाली जो टर्म है वो आपकी नॉन रिफाइनमेंट वाले में से बचेगी। ठीक है, so M R dash xi minus x r minus one, M R double dash x r minus xi minus M R यानी कि इस पूरे में और x r minus x r minus one. फिर से वही करेंगे, यहाँ पे जो है जाई को एडजस्ट कर लेंगे माइनस और प्लस में। ठीक है, तो ये हम एक पार्ट में लिख देंगे M R into x r minus xi और ये आपका minus M R xi minus x r minus one. ठीक है, अब फिर से कॉमन ले लेंगे, तो देखो कॉमन कौन सा आ रहा है आपका, ये वाली टर्म और ये लास्ट वाली टर्म। ठीक है, so M R dash minus M R xi minus x r minus one और ये बीच वाली टर्म्स, इनमें से x r minus xi common आ रहा है, सो जाई आर नहीं है ये, दिस इज जस्ट जाई। ठीक है, ओके, तो इसमें से xi minus x r minus one common आ गया। ठीक है, तो ये वाली टर्म और ये वाली term, so this is always greater than equal to zero, this is also always greater than equal to zero because ये लेंथ को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। ठीक है, सो यस, एक minute, this is xi minus x r minus one, this is xi minus x r minus one. अच्छा, ये निगेटिव हो गई है। ठीक है, ये टर्म जो है वो आपकी कैसी है, निगेटिव है। चाहे तो आप माइनस कॉमन निकाल के अलग तरह से एक्सप्लेन कर सकते हो, but this is positive, this is negative. ठीक है, अब आपको मालूम है कि जो पूरा इंटरवल में होगा उसका जो सुप्रीमम होगा वो हमेशा बड़ा ही रहेगा। So capital M R is always greater than equal to एम आर डैश, उसी तरह से डबल डैश से भी हमेशा ये एम आर बड़ा रहेगा, ठीक है। तो देखो ये छोटा है ये बड़ा है, तो छोटे में से बड़ा गया तो दिस इज निगेटिव, ठीक है। निगेटिव इंटू पॉजिटिव मतलब negative into non negative is again non negative हो जाएगा ये। उसी तरह से ये जो है M R double dash minus M R, ये भी कैसा है, निगेटिव है। पे क्या कॉमन आएगा, यहाँ पे X R minus xi common आएगा, ठीक है। सो ये गड़बड़ हो गई थी, तो यहाँ पे X R minus xi common आएगा और एक्स आर माइनस जाई हमेशा क्या रहता है, नॉन नेगेटिव या फिर पॉजिटिव रहता है, ठीक है। तो ये वाली चीज this is less than equal to zero because this is small and this is big. तो देखो इसका ओवरऑल इफेक्ट क्या हो गया, less than equal to zero. इसका भी ओवरऑल इफेक्ट क्या होगा, क्योंकि negative into positive is negative, तो ओवरऑल इफेक्ट क्या हो गया, less than equal to zero, less than equal to zero, दोनों का addition is also less than equal to zero, यानी कि U F P dash minus U F P is less than और इक्वल टू जीरो, दिस इम्प्लाइज जो हमारा सेकेंड पार्ट था, ठीक है। अब अपर सम और लोअर सम के ऊपर जो है दो और theorems हैं, उसको हम पार्ट टू में सॉल्व करेंगे, ठीक है, क्योंकि ये थ्योरम बहुत लंबी हो रही है। आप चाहे तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं।